तो दोस्तों, काफ़ी सारे लोग बोल रहे थे कि Google Drive में password kaise lagaye, Google Drive में lock kaise lagaye, तो इसलिए इस वीडियो में मैंने यहाँ पर अपने Google Drive में lock लगा लिया है, यानी कि ये password या पिन लगा दिया है। अब जब भी मुझे Google Drive को एक्सेस करना होगा तो मुझे एक password या फिर पिन यहाँ पर इंटर करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पर इंटर कर रहा हूँ तो देखिए मैं अपना Google Drive को अनलॉक कर सकता हूँ। अदरवाइज मेरा कोई भी आ, मतलब ऐप चाहूँ तो भी कोई ओपन नहीं कर सकता, या फिर Google Drive को भी बिना password के ओपन नहीं कर सकता। आजकल फ्रॉड बहुत ज़्यादा हो रहे हैं तो Google Drive में lock लगाना बहुत जरूरी है। तो आइए जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ram k prajapati और आपका ramji technical चैनल में स्वागत है। तो यदि आप अपने Google Drive को password से प्रोटेक्ट करना चाहते हैं या फिर lock लगाना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन Download करना पड़ेगा जिसका नाम है app lock. ओके, वैसे तो बहुत सारे हैं, ठीक है, लेकिन फिलहाल हमें app lock सर्च करना है। जैसे सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए पहला वाला नहीं, नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए app lock फिंगरप्रिंट lock दिखाई दे रहा है आपको। और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये एसपी सॉफ्ट के द्वारा डेवलप किया गया ये एप्लीकेशन है, तो इसको हमें अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। सिंपली यहाँ पर हरे रंग का बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। ध्यान से देख लीजिए, इसी ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है, app lock फिंगरप्रिंट। ओके, तो आ, कुछ ही देर में हमारे फ़ोन में ये ऐप इंस्टॉल हो गया, इसको ओपन कर लेना है। अब देखिए, सबसे पहली बात, ये वीडियो का टॉपिक तो है Google Drive को lock kaise karein या फिर password kaise lagaye, लेकिन इस तरीके से आप अपने गूगल Photo पर भी lock लगा सकते हैं, गूगल के जीमेल ईमेल पर वाले जो ऐप है उस पर भी लगा सकते हैं। तो चलिए मैं इस पर एक पिन जो है क्रिएट करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर चलिए one two three and seven eight nine मैंने लगा दिया एंड कंफर्म कर देते हैं इसको। फिर से हम यहाँ पे डबल कर देते हैं, password हमने यहाँ पर डाल दिया। बोल रहा है do you want to lock app with a face authentication, बोल रहा है आप फेस लॉक लगाना चाहते हैं, तो नहीं भाई मुझे फेस लॉक नहीं लगाना है फिलहाल। अब ये इस तरीके से ऐप ओपन हो जाएगा आपके फोन में। इसको यहाँ पर देखिए ये जो प्लस वाला आइकॉन है इस पर क्लिक करना है और इसमें आपको वो सारे के सारे ऐप को लगा देना है। जैसे मान लीजिए कि मुझे Google Drive को lock करना है, तो मैं यहाँ पर ड्राइव वाला जो ऑप्शन है इसके सामने जो बटन दिख रहा है इस पर हम एक बार क्लिक करेंगे और उसके बाद से देखिए यहाँ पर जो प्लस का आइकॉन है इस पर क्लिक करेंगे। प्लस का आइकॉन क्लिक करने के बाद ये बोल रहा है इस तरीके से कुछ नोटिफिकेशन का परमिशन देना है हमें, तो यहाँ ओके पर क्लिक कर देंगे। ऐप विथ यूसेज एक्सेस वाला ये एक ऑप्शन खुल जाएगा। तो यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे की साइड जाना या ऊपर जाकर देख सकते हैं कि जो हमने ऐप इंस्टॉल किया है वो कहाँ दिखाई दे रहा है। तो सबसे ऊपर ही दिखाई दे रहा है यहाँ पर app lock, इस पर क्लिक करना है। परमिट यूसेज एक्सेस पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। कुछ देर बाद ये एक जो है सिक्योरिटी इश्यूज की वजह से यहाँ पर आपके फोन में एक मैसेज आ जाएगा। नीचे आपको I am aware of the possible risk and assume all possible consequence voluntarily वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
एंड यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे एक इस तरीके से ऑप्शन आएगा, इस पर ओके कर देंगे। और तो यहाँ देखिए इंटर पिन टू अनलॉक, यहाँ पर हमें वही पिन डालना है जो पिन हमने बनाया हुआ है, तो ये अनलॉक हो जाएगा। इसके बाद से यहाँ पर allow display over other apps पे क्लिक करेंगे एंड ये सब कुछ सेटिंग यहाँ पर हो चुका है। Allow app to access your file, photo वगैरह पे क्लिक कर देंगे। अब ये हमारा जो Google Drive है उस पर password लग चुका है, यानी कि Google Drive lock हो चुका है। तो अब मान लीजिए कि जब भी आप अपने फ़ोन में Google Drive को ओपन करेंगे तो यहाँ पर लॉक लगा हुआ दिखाई देगा आपको, और आपको एक password या पिन जो आपने बनाया है उसको यहाँ पर डालना पड़ेगा, तभी आप अपने Google Drive को अनलॉक कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पर इस password को डालता हूँ जो मैंने बनाया है, तो देखिए यहाँ पर ये Google Drive unlock हो गया है। सबसे बड़ी बात यह है कि जब आप अपने Google Drive में lock लगाते हैं या password लगाते हैं तो इससे आपके Google Drive में जो भी आपने document, file, photo, videos रखा है या फिर इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट रखा है वो सब कुछ सिक्योर हो जाता है। क्योंकि मान लीजिए अपने दोस्त यार को आपने फ़ोन दिया हुआ है यूज करने के लिए, ऐसे सिंपल ही, तो कोई आपके जो डॉक्यूमेंट है उसका गलत इस्तेमाल ना करे। तो इस तरीके से आप लोग Google Drive पर lock लगा सकते हैं, password लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सभी लोग को पसंद आई होगी। यदि कुछ पूछना चाहते हैं तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और यदि ऐसे वीडियो चाहते हैं तो ramji technical channel को अभी फ्री में सब्सक्राइब कीजिए।